Vivian Dsena की दूसरी शादी पर आया है उनकी Ex-Wife vahbiz का Reaction, जहां कसा है टॉन्ट, जिसे सुनकर होगी आपको भी हैरानी। क्या कुछ कहा है vahbiz ने, चलिए जानते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूं कोमल और आप अपना चैनल देख रहे हैं Fifafooz. वेल, जैसा कि हम देख ही रहे हैं कि viviandsena जितनी ही अपनी पर्सनल लाइफ को दूर रखना चाहते थे, मीडिया के सामने नहीं लाना चाहते थे, लेकिन इश्क छुपाए नहीं छुपता, ये तो हम सभी को पता है। अब ऐसे में हाल ही में विवियन को खुलकर सामने आकर सारी चीजें बोलनी पड़ी कि भाई उनकी दूसरी शादी हो गई है, चार महीने की बेटी है, दो हज़ार उन्नीस से उन्होंने इस्लाम अपनाया है और पांच वक्त का रोजा पढ़ते हैं, नमाज पढ़ते हैं और उन्हें अच्छा लगता है। इन दिनों वो रमजान को भी फॉलो कर रहे हैं। तो ऐसे में ये सारी बातें जब सामने आई तो यहाँ पर हर किसी को इंतजार था कि आखिर विवियन ने तो सारी चीजें कबूल ली हैं, लेकिन vahbiz का क्या Reaction होगा कि जो विवियन की Ex-Wife हैं उनका Reaction हर कोई जानना चाहता था। लेकिन यहाँ पर इनडायरेक्टली जो है, अ, vahbiz है सोशल मीडिया पर एक पोस्ट को शेयर करती हुई नजर आई और कहा यह जा रहा है कि उन्होंने टॉन्ट कसा है विवियन को। उन्होंने सोशल मीडिया पर पोस्ट करते हुए लिखा है, mouth can lie, eyes can not, people will forget, Karma will not. भाई मुंह झूठ बोल सकता है लेकिन आंखें नहीं, लोग भूल सकते हैं लेकिन Karma नहीं भूल सकता, Karma लौट कर आता ही है। वेल, अब यहाँ पर vahbiz ने ये टॉन्ट कसा है विवियन को या सलाह दी है, ये तो आने वाले वक्त में ही प-, पता चलेगा। अभी हर कोई vahbiz का Reaction जानना चाहता है कि विवियन की दूसरी शादी हो गई है, इस पर आपका क्या Reaction है। तो अभी Reaction जब आएगा तब आएगा। लेकिन आपको बता दें कि vahbiz से दो हज़ार इक्कीस में इन्होंने तलाक ले लिया, उसके बाद शादी की, लेकिन दो हज़ार उन्नीस से इस्लाम को कबूल रखा था, यानी कि कुछ तो घोटाला था जिसके चलते इनका तलाक हुआ और विवियन की दूसरी शादी और फिर एक बेटी। वेल, क्या कुछ कहना है इस पर आपको, आप हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। खैर, टीवी की दुनिया की खबरों को जानने के लिए, बॉलीवुड और टेलीविजन की चटपटी गॉसिप्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।